नमस्कार, New India Live देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं आर्या झा। रुख करते हैं इस वक्त की तमाम बड़ी खबरों की ओर। भारत सरकार के Ministry of Law and Justice के आदेश जारी करके कुमारी जस्टिस रितु बाहरी को Punjab and Haryana high court का एक्टिंग मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया है। बता दें कि वह शनिवार को अपना कार्यभार संभालेंगी। हालांकि अभी Punjab and Haryana high court के कोर्ट नंबर तेरह में कार्यरत जस्टिस रविशंकर झा मुख्य न्यायाधीश के पद पर काम कर रहे हैं। वह तेरह अक्टूबर को रिटायर होंगे। रितु बाहरी मूल रूप से पंजाब के जलंधर की रहने वाली है। वह उन्नीस सौ छियासी में Punjab and Haryana high court bar council में पहली बार रजिस्टर्ड हुई थी। बता दें कि रितु बाहरी के पिता जस्टिस अमृतलाल बाहरी उन्नीस सौ चौरानवे में Punjab and Haryana high court में मुख्य न्यायाधीश के रूप में रिटायर हुए थे। उनकी रिटायर्ड के उनतीस साल बाद वही जज के रूप में शनिवार को सेवा देंगी। जस्टिस रितु के दादा स्वर्गीय सोमदत्त बाहरी भी वकालत करते थे। इसके अलावा वह उस समय के पंजाब के शिमला विधानसभा क्षेत्र से उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सत्तावन तक विधायक रहे। उनकी पोती को उन्नीस सौ बानवे में इन्हीं हरियाणा का A L G assistant advocate general का लगाया गया था। उन्नीस सौ निन्यानवे में डिप्टी एडवोकेट जनरल और दो हज़ार नौ में सीनियर एडवोकेट जनरल लगाया गया था। बच्ची का अपहरण करने वाले पांच अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया। अपहरणकर्ताओं में दो महिलाएं भी शामिल हैं। पुलिस अधीक्षक रेलवे आगरा आदित्य लांगे द्वारा चलती ट्रेन और रेलवे स्टेशनों पर बच्चों की सुरक्षा के दृष्टिगत चलाए जा रहे प्रभावी अभियान ऑपरेशन मुस्कान के अंतर्गत थाना प्रभारी जी आर पी मथुरा जंक्शन के नेतृत्व में गठित टीमों द्वारा अथक प्रयास करते हुए थाना जी आर पी मथुरा जंक्शन पर दो साल की बच्ची को रात्रि को अज्ञात व्यक्तियों द्वारा अपहरण कर लिया गया था, जिसको ढूंढने का काफी प्रयास किया गया था, लेकिन बच्ची का कुछ अता पता नहीं चल सका, जिसको लेकर बीते ग्यारह अक्टूबर को उक्त बच्ची के संबंध में थाना जी आर पी मथुरा जंक्शन की पुलिस टीम को मुखबिर द्वारा सूचना दी गई। बच्चों को उठाने वाला एक गैंग भूमि जन्मभूमि पर आने वाले श्रद्धालुओं से मुक्तेश्वर स्टेशन के पास भीख मांग रहा था, जिसके साथ चोरी की एक बच्ची भी थी। इस सूचना पर पुलिस टीम द्वारा तत्काल कार्रवाई करते हुए बच्ची की मां फुलवाती को साथ लेकर बताए गए स्थान पर पहुंचे, जिसके बाद मुक्तेश्वर स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर एक के पास पीपल के पेड़ के नीचे एक बच्ची मिली, जिसे फुलवती ने अपनी बच्ची बताया है। तत्काल टीम द्वारा कार्रवाई करते हुए पांच अभियुक्तों में तीन पुरुष और दो महिलाओं को गिरफ्तार कर लिया गया है। कब्जे से बच्ची को सकुशल बरामद किया गया। पकड़े गए अपराधी पर आवश्यक कार्रवाई करते हुए बच्ची को सकुशल उसकी मां को सुपुर्द किया गया। बच्ची को पाकर बच्ची की मां ने जी आर पी थाना मथुरा जंक्शन की पुलिस टीम को कोटि कोटि धन्यवाद भी किया। देवकलिया कोतवाली विश्वास क्षेत्र के निवासी ग्राम पीतकपुरा में मुकेश पुत्र चंद्रभाल के घर में घुसे अज्ञात बदमाशों ने घर में घुसकर तांडव किया। घटना रात दो बजे के करीब की बताई जा रही है। वहीं मामले की जानकारी मिलते ही मौके पर पहुंची प्रभारी निरीक्षक अनिल कुमार सिंह दल बल के साथ पहुंच गए और मामले की जांच शुरू कर दी है। उन्होंने बताया कि घर मौजूद मुकेश के कमरे के कमर के नीचे छर्रा लगाया हुआ था और उसके सर पर गंभीर चोट आई है। उन पर प्रभाव प्राथमिक उपचार की जा रही है। प्राथमिक उपचार के लिए लखनऊ के लिए रेफर कर दिया गया है। मामले की जांच पड़ताल की जा रही है। वहीं ग्रामीणों का कहना है कि पड़ोस में बन रहे दयाराम यादव के घर का ताला तोड़ दिया गया है और सामान भी ले गया है।
दिनांक ग्यारह बटा बारह अक्टूबर की रात्रि करीब तीन साढ़े तीन बजे प्रभारी निरीक्षक बिस्वा को ग्राम मतिकरपुर से श्री किशोर शुक्ला ने यह सूचना दी कि कुछ अपराधी उनके घर पर चोरी की नीयत से दाखिल हुए थे। जाग होने के उपरांत मौके से वो भागने लगे। भागते हुए उन्होंने फायर किया, जिसपे उनके भाई श्री किशोर मुकेश शुक्ला के दाहिने जांघ में छर्रे लगे हैं। सूचना पर तत्काल मौके पे प्रभारी निरीक्षक क्षेत्राधिकारी बिस्वा एवं अन्य उच्चाधिकारीगण पहुंचे।
बक्सर के रघुनाथपुर में हुए ट्रेन हादसे के बाद लगातार राहत बचाव का कार्य जारी है। जिला प्रशासन से लेकर रेलवे की टीम मुस्तैदी में जुटी हुई है। घटना के बाद घायलों को छोड़कर स्पेशल ट्रेन में अन्य यात्रियों को भेजा गया। इसी बीच रेलवे की ओर से मृतकों के परिजनों को दस दस लाख रुपए मुआवजा देने की बात कही गई है। वहीं घायलों को पचास पचास हजार रुपए दिए जाएंगे। वहीं बिहार सरकार की ओर से मरने वाले लोगों के परिवार को चार चार लाख रुपए देने की अनुग्रह राशि दी जाएगी, जबकि घायलों को पचास पचास हजार दिए जाएंगे। हादसे को लेकर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने दुख जताया। मृत लोगों के परिजनों के प्रति गहरी संवेदना व्यक्त की। मुख्यमंत्री ने घायल हुए व्यक्तियों को शीघ्र स्वस्थ होने की कामना की। दरअसल जहां रेलवे हादसा हुआ है वह दानापुर रेल मंडल में आता है। मौके पर दानापुर रेल मंडल की डी आर एम जयंत चौधरी भी पहुंचे। रघुनाथपुर रेलवे स्टेशन के पास सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में कुछ घायलों को पटना एम्स और पी एम सी एच रेफर किया गया। कुछ अभी भी इस अस्पताल में हैं। कई घायलों का डिस्चार्ज कर दिया गया है। अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू और अन्य इजरायली नेताओं से मिलने के लिए बृहस्पतिवार को तेल अवीव पहुंचे। ब्लिंकन ने तेल अवीव की बाहरी इलाके स्थित इजराइल में बेन गुरियन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर स्थानीय समयानुसार पूर्वाह्न दस बजकर तीस मिनट पर युद्धग्रस्त देश की धरती पर कदम रखा। उन्होंने हवाई अड्डे पर ही इजराइल के विदेश मंत्री एली कोहेन और अधिकारियों से मुलाकात की। वाहन में सवार होने से पहले अमेरिकी विदेश मंत्री ने सार्वजनिक रूप से कोई टिप्पणी नहीं की। वह फिलिस्तीन के राष्ट्रपति महमूद अब्बास और जॉर्डन के शाह अब्दुल्लाह द्वितीय से शुक्रवार को आमान के मुलाकात करेंगे। मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। दो लड़कों आपस में मारपीट की और गाली गलौज करते हुए नजर आ रहे हैं। उसका बाजारा पुराना रेलवे स्टेशन पर मारपीट करते हुए आ रहे थे, जो वीडियो में साफ दिख रहा है। मारपीट का यह वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है और यह वीडियो आज का बताया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को एक दिन का उत्तराखंड का दौरा किया, जहां उन्होंने सबसे पहले पिथौरागढ़ के कैलाश व्यू पॉइंट से आदि कैलाश के दर्शन किए, फिर भारत चीन सीमा से सटे गुंजी गांव गए, बाद में अल्मोड़ा से जलेश्वर धाम पर माथा टेका। दिन के अंत में पी एम ने पिथौरागढ़ में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा, हमने सीमावर्ती गांवों को अंतिम नहीं बल्कि देश के पहले गांव के रूप में विकसित करना शुरू किया है। बाईवेड ब्रिजेल प्रोग्राम के तहत ऐसे ही सीमावर्ती गांवों का विकास किया जा रहा है। ये काम पहले ही सरकारों द्वारा किया जा सकता था, लेकिन पहले की सरकारें ने इस डर से बॉर्डर एरिया पर विकास नहीं किया कि दुश्मन इसका फायदा उठाकर अंदर न आ जाए। आज का नया भारत पहले की सरकारों से डरी हुई सोच से आगे बढ़ गई है और उस सोच को पीछे छोड़कर काफी आगे जा रही है। मोदी बोले, दूर पहाड़ों पर जो लोग रहते हैं हमने उनकी भी चिंता की, इसीलिए सिर्फ पाँच साल में देश के साढ़े तेरह करोड़ लोग गरीबों से बाहर आए। ये इस बात का उदाहरण है कि भारत अपनी गरीबी मिटा सकता है। पी एम ने कहा, पहले नारा दिया जाता था कि गरीबी हटाओ, मोदी कह रहा है कि हम मिलकर गरीबी हटाकर रहेंगे, हम जिम्मेदारी लेते हैं और जी जान से जुट जाते हैं। हाल ही में देश में लोकसभा और विधानसभा में तैंतीस प्रतिशत सीटें आरक्षित करने का ऐतिहासिक फैसला लिया है। दशकों से लंबित ये काम आपका भाई और आपका बेटा कर पाया है। बता दें कि यह ब्लू पॉइंट जोलिंग कोंग इलाके में है, जहां से कैलाश पर्वत साफ नजर आता है। इसके लिए अब चीन के कब्जे वाले तिब्बत जाने की जरूरत नहीं होगी। इसके साथ ही पी एम ने पार्वती कुंड में पूजा अर्चना की, जहां से बीस किलोमीटर दूर चीन सीमा शुरू हो जाती है। नरेंद्र मोदी के पहले पी एम मोदी, जिन्होंने उत्तराखंड में लगी भारत चीन सीमा पर आदि कैलाश पर्वत का दर्शन किया। भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है। केंद्रीय गृह मंत्री और विदेश ने विदेश मंत्री की सुरक्षा लेवल में बदलाव किया है। गृह मंत्री द्वारा जारी की गई रिपोर्ट के मुताबिक एस जयशंकर की सुरक्षा को वाई से बढ़ाकर जेड लेवल की सिक्योरिटी कर दिया गया है। इसके साथ ही मंत्रालय की ओर से अमित जोगी की भी सुरक्षा में जेड कैटेगरी की सुरक्षा दी गई है। अब तक मिली जानकारी के मुताबिक विदेश मंत्री एस जयशंकर की सुरक्षा वाई से बदलकर जेड करने के पीछे का कारण आई बी की ओर से जारी किए गए थ्रेड रिपोर्ट को बताया जा रहा है।
बता दें कि एजेंसी की रिपोर्ट के बाद गृह मंत्री ने ये बड़ा कदम उठाया है। विदेश मंत्री की सुरक्षा में अब पहले से कई ज्यादा जवानों की तैनाती की जाएगी। वहीं इसके साथ एस जयशंकर की सुरक्षा में अब छत्तीस सी आर पी एफ के कमांडो की तैनाती की जाएगी। बता दें कि केंद्र सरकार की ओर से सुरक्षा के लिए कुल पांच कैटेगरी बनाई गई है। ये X, Y, Y plus, Z और जेड प्लस श्रेणी है। ये सुरक्षा व्यक्ति की अहमियत और खतरे के हिसाब से दी जाती है। इसके अलावा पी एम के लिए एस पी जी सुरक्षा की भी व्यवस्था की गई है। जेड कैटेगरी के करीब बाईस सुरक्षा कर्मियों की तैनाती की जाएगी, जिसमें चार से छह एन एस जी की कमांडो, सी आर पी एफ और दिल्ली पुलिस के जवान भी होते हैं। अभी के लिए बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए New India Live.